स्वागत है, आप देख रहे हैं Kahani Kusri ki. हम बात कर रहे हैं चुनावी राज्यों में। अब चूंकि राजस्थान में बस दो दिन के बाद मतदान है और उसके अलावा बाकी दो राज्यों में छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में मतदान पूरा हो चुका है, खासकर हम तीन राज्यों की, इन तीन राज्यों की बात कर रहे हैं हिंदी बेल्ट की। तो यहां पर अनुमान क्या कह रहे हैं? तो हमने पत्रकारों का अनुमान दिखाया आपको कई बार, हमने आपको सर्वे क्या कहते हैं वो बताया। अब हम आपको इससे अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया सट्टा बाजार क्या कहता है। तो सट्टा बाजार के मुताबिक राजस्थान में भाजपा की जीत होनी चाहिए, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी की जीत लगता है कि तय है, और मध्य प्रदेश में क्लोज फाइट है, उसमें कांग्रेस पार्टी आगे दिखाई दे रही है। ऐसा सट्टा बाजार कह रहा है कि सरकार कांग्रेस पार्टी बना सकती है। यह तो सट्टा बाजार की बात हुई। अब हम चर्चा करेंगे ये दोनों पार्टियां ये क्या सोच रही हैं, खासकर पोलिंग हो जाने के बाद और पोलिंग से तीन दिन पहले, दो दिन पहले, इनका अपना इंटरनल असेसमेंट क्या है, इनका फीडबैक मैकेनिज्म क्या होता है, कैसे इन पार्टियों को पता लगता है कि चुनाव हार रही हैं, जीत रही हैं। जो आदमी लड़ रहा है उसको तो कम से कम पता चलता होगा ना कि जमीन पर हकीकत क्या है। तो उनको क्या, उन, उनका अपना जो रिपोर्ट कार्ड है वो क्या बता रहा है। असली रिपोर्ट कार्ड तीन तारीख को आएगा, उससे पहले उनकी असेसमेंट आज हम आपको बताएंगे और ये कैसे उन्होंने की, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो मैं पहले शुरुआत करना चाहता हूं, अब विजय लक्ष्मी हमारे साथ जुड़ गई हैं। विजय लक्ष्मी, इन तीनों राज्यों के लिए कांग्रेस पार्टी का अभी तक का अनुमान क्या कह रहा है? शुरुआत चूंकि प्रचार राजस्थान में चल रहा है इस वक्त, तो राजस्थान से करते हैं। अच्छा, मुझे बताया जा रहा है फोन उनका जो है अभी डिस्कनेक्टेड है। ठीक देवेंद्र, तब तक हम बीजेपी का असेसमेंट जान लेते हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इस क्रम में देवेंद्र।
राजस्थान में तो जैसे कि पहले हम लोग बातचीत करते रहे सौरभ, 115 से 120 सीटें के आसपास बीजेपी का आकलन भी है, ग्राउंड से वही फीडबैक भी है, और ये बात समझ में भी आ रही है कि लगभग रियलिस्टिक रहेगा कि एनीथिंग बिटवीन 110 टू 120 बीजेपी जाएगी और ये अधिकतम होगा, इससे ज़्यादा की संभावना नजर नहीं आ रही है। दूसरी तरफ मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के बारे में पार्टी के पास जो एकदम से इंटरनल फीडबैक है उसके हिसाब से वो ये मानकर चल रहे हैं कि उसमें बहुमत से पाँच से छः सीटें ज़्यादा होंगी, यानी कि 120 के आसपास वो सीटें आएंगी। लेकिन यहाँ पर एक ज़रूर बात जोड़ देनी चाहिए कि ये उनका इस एजम्पशन पर आधारित है कि जो महिला वोटर हैं उनके दो तिहाई वोटर्स ने बीजेपी के पक्ष में वोट किया है। अगर ऐसा होता है तो ये सीटें उतनी उतनी रहेगी। छत्तीसगढ़ के बारे में पार्टी का जो इंटरनल फीडबैक है उसके हिसाब से 32 से 35 के आसपास उनकी सीटें आ रही हैं छत्तीसगढ़ में, और समझा जा सकता है कि पिछली बार के चुनाव से अगर तुलना करें तो आपको समझ में आएगा कि इसमें तो बहुत इजाफा है, लेकिन साथ साथ ये बात समझ में आएगी कि अगर इतना ख़राब चुनाव लड़के अगर इस तरह की स्थिति आई तो थोड़ा बेहतर लड़ लिया तो, तो शायद इन लोगों ने सरकार वहाँ पर इस बार हटा दिया होता, भूपेश बघेल की सरकार को हराने की स्थिति में थे, लेकिन वो होते नज़र नहीं आ रहा है। और पार्टी का फीडबैक जैसे कि मैंने पहले तीन का बताया वही है। तेलंगाना का तो आप समझ सकते हैं कि तेलंगाना के बारे में हम लोग बात भी नहीं कर रहे हैं कि क्या रहेगा।
बीजेपी को मामला वहां कोई उम्मीद नहीं है। तो राजस्थान में आपने बताया कंफर्टेबल मेजोरिटी, एमपी में क्लोज मेजोरिटी के साथ सरकार बन सकती है, छत्तीसगढ़ हार रहे हैं, सीटें पिछली बार से बढ़ेंगी।
हाँ।
ये किस तरीके से ये फीडबैक आता है पार्टी के पास?
और इसमें दो चीज़ें देखें, जैसे बीजेपी की जो इलेक्शन मशीनरी है तो सबसे ज़्यादा निर्भर करता है इस बात पर कि बूथ पे जो जिसे वो शक्ति केंद्र बनाते हैं और हर एक बूथ के हिसाब से जो प्रभारी बनाते हैं उनके ऊपर जो पन्ना प्रमुख का नाम हम लोग लगातार चर्चा करते रहे, लोगों को बताते रहे, तो उसमें इंडिविजुअल का नाम लिखा रहता है फ़ोन नंबर सहित। उनको घर से निकालकर वोट बूथ तक लेके जाना, वोट दिलवा देना, ये जिम्मेदारी तय की जाती है कि किस व्यक्ति के ऊपर कौन सी जिम्मेदारी है हर एक बूथ के हिसाब से। उसके बाद वोटिंग वाले दिन जैसे आठ बजे वोटिंग शुरू हुई तो सुबह में एक बार बात करके सबको ये बता दिया गया, वो अलर्ट हो गए। नौ बज के पैंतीस मिनट पे उनमें से बानवे फीसदी लोगों ने ये बता दिया कि अपना वोट वो दिलवाना शुरू कर चुके हैं, लोगों को लेकर आ जाए। मतलब ये जो मशीनरी थी वो काम करते रही है। फिर जब वोटिंग खत्म हो गया तो फिर उनसे उसके बाद उनसे फीडबैक लिया जाता है कि आपने कितने कितने लोगों को वोट दिलवाए, जो आपके जिम्मे थे वो दिलवाए। यहाँ पे समस्या कहाँ आती है? पहली समस्या ये है कि जिसको आप मान कर चल रहे हो कि आपका है, पहले से आपका था, हो सकता है कि इस बार उसका मूड बदला हुआ हो, लेकिन ये बात आपके कार्यकर्ता को बताएगा नहीं। दूसरी समस्या वहाँ आती है कि कार्यकर्ता ही अगर गलत फीडबैक दे दे, ये दो इन दो समस्याओं के चलते पार्टी का अपना जो असेसमेंट होता है कभी-कभी गलत हो जाता है। लेकिन कमोबेश आप देखें तो भले ही सार्वजनिक तौर पे जो भी कहा जाए, अंदर खाने पता होता है कि रिजल्ट क्या आने जा रहा है।
जैसा हमने कहा पार्टियों को मतलब पूरा ग्राउंड रियलिटी मालूम होती है।
बिल्कुल बीजेपी को तो एकदम पता रहता है, इतना तो मैं कह सकता हूँ।
जी ठीक। कांग्रेस पार्टी के अंदर अब चुनावों को लेकर के अभी तक का फीडबैक क्या कह रहा है, कहां चुनाव जीत रही है पार्टी ऐसा मानती है, कहां पर स्थिति खराब है ऐसा लग रहा है? विजय लक्ष्मी के पास चलते हैं। विजय लक्ष्मी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, खासकर इन राज्यों में, तेलंगाना का भी बताइएगा क्या है पार्टी का अनुमान, कांग्रेस का अनुमान?
देखिए, पहले तो बात कर रहे थे जिन राज्यों में चुनाव हो गए हैं उन राज्यों की। मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी के जितने भी नेताओं से आप बात कर लीजिए, वो कहते हैं कि 130 प्लस के आंकड़े के साथ हम सरकार बनाएंगे मध्य प्रदेश में। और कांग्रेस पार्टी एकदम शॉर्ट शॉर्ट लगती है उनके नेताओं से, चाहे आप ऑन रिकॉर्ड बात करिए चाहे ऑफ रिकॉर्ड बात करिए, नेता कहते हैं कि गिरेंगे भी तो 125 से नीचे नहीं जाएंगे और 125 से 40 के बीच कहीं भी लेकर आंकड़े के साथ हम सरकार बनाएंगे। 130 से 40 के बीच के फिगर की बात ज्यादातर कांग्रेस के नेता करते हुए नजर आते हैं। विंध्य वाला जो इलाका है, इसके अलावा ग्वालियर चंबल बेल्ट, कांग्रेस पार्टी को लगता है कि ये उनके कुछ मजबूत स्ट्रांग होल्ड रहे और उनको लगता है कि काफी संख्या में वोटर निकल करके भी आया और जिस तरह से महिलाओं का वोट प्रतिशत गिरा, तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को लगता है कि लाडली बहना योजना जो बीजेपी का ट्रम्प कार्ड था वो बहुत ज़्यादा नहीं चला और इसीलिए महिलाओं का वोट प्रतिशत जो है वो गिरा और जिन्होंने दिया होगा बीजेपी को वोट वो ऑलरेडी उनके कोर वोटर में थे तो पहले भी वो ऐसा नहीं मानकर चल रहे थे कि वो वोट कोई उनकी तरफ बहुत ज़्यादा शिफ्ट होने जा रहा है। तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को लगता है, इनफैक्ट जिस दिन चुनाव के अगले दिन kamalnath का जन्मदिन था, उनसे भी जब वो मिले तो काफ़ी श्योर, काफ़ी कॉन्फिडेंट उनकी बॉडी लैंग्वेज लग रही थी। जहां तक बात है छत्तीसगढ़ की, तो वहां पर कांग्रेस पार्टी को लगता है कि इस बार काफ़ी पिछले चुनाव के मुकाबले इस बार जो है कांग्रेस का प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि पिछली बार अड़सठ सीट्स कांग्रेस पार्टी ने वहां जीती थी। इस बार कांग्रेस को लगता है कि 50 प्लस का कोई आंकड़ा जो है वो वहां पर जीत कर कांग्रेस पार्टी अपनी सरकार बनाएगी। लेकिन ये कांग्रेस मानने को तैयार नहीं है कि इन दो राज्यों में किसी और की सरकार बनेगी। ये दो राज्यों में कांग्रेस शॉर्ट शॉर्ट नजर आती है। जहां तक बात है राजस्थान की, तो कांग्रेस के अभी के अगर हम बात करें तो जो इंटरनल फीडबैक है 90 प्लस के आंकड़े के साथ कहीं पर कांग्रेस पार्टी अपने आप को खड़ा हुआ पाती है। कांग्रेस को लगता है कि उनकी स्कीम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर वहां पर रही और उन्हीं स्कीम और गारंटीज के भरोसे पर जो है मतदाता उनको भी एक बार सिलेक्ट करेगा। हालांकि जब बात आती है, क्योंकि इन फाइट जो है राजस्थान में बहुत ज़्यादा देखने को मिली सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच में। अब कांग्रेस पार्टी अंतिम दिनों में अगर आप देखेंगे तो वही कोशिश है, सोनिया गांधी वहां जाकर कैंप कर, चार पांच दिन वो वहां पर रुकी। हालांकि हवाला स्वास्थ्य और दिल्ली के पोल्यूशन का दिया गया, लेकिन सबको पता है कि किस काम के लिए वो वहां गई थी।
जी।
इसी काम के लिए गई थी कि कांग्रेस का हाउस इन ऑर्डर आए, क्योंकि इंटरनल फीडबैक कांग्रेस का यही है कि अगर अंतिम दिनों में सचिन पायलट और अशोक गहलोत एक साथ नजर आए, क्योंकि गुजर बेल्ट में खासा रोष है, जिस तरह से सचिन पायलट पिछली बार जब चेहरा थे तो काफी अध्यक्ष थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, तो काफी सारा गुजर बेल्ट में कांग्रेस पार्टी का परफॉर्मेंस जो था वो बेहद अच्छा था। इस बार ऐसा माना जाता है कि गुजर बेल्ट में काफी निराशा है और वो वोट ना आए, तो इसलिए कोशिश जरूर कांग्रेस पार्टी की तरफ से की जा रही है कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत जो है वो साथ दिखे। तेलंगाना की मैं बात करूं तो वहां पर कांग्रेस पार्टी बहुत श्योर है। वहां पर कांग्रेस पार्टी का कहना है कि हम 70 प्लस सीट्स के साथ जो है सरकार अपनी वहां पर जो है तेलंगाना में बनाएंगे। कांग्रेस को लगता है कि वहां पर बहुत करप्शन है, नेपोटिज्म है और एक ही फैमिली का वर्चस्व जिस तरह से पिछले 10 सालों से है, और खासतौर से क्योंकि बाइफर्केशन स्टेट का कांग्रेस पार्टी के यूपीए टू के कार्यकाल में हुआ, जिसका श्रेय कांग्रेस पार्टी सोनिया गांधी को देती है जब यूपीए की चेयरपर्सन थी उस दौरान। तो कांग्रेस पार्टी को लगता है कि एक तो करप्शन है बीआरएस का मौजूदा, और दूसरा उनको लगता है क्योंकि बाइफर्केशन कांग्रेस ने किया और अब एक एंटी इनकम्बेंसी मेजर है, तो उसका फायदा कहीं ना कहीं उनको चुनावी फायदा जो है हो सकता है।
ठीक ठीक ठीक। तो विजयलक्ष्मी, आप ये बता रही कांग्रेस पार्टी के अनुमान के मुताबिक ये जो चार राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना, चारों में कांग्रेस पार्टी की सरकार आनी चाहिए, ऐसा कांग्रेस पार्टी को लगता है।
तो कांग्रेस काफी आश्वस्त है कि तेलंगाना में इस बार वो बेहतर करेगी।
एक अंतर लेकिन यहां करना पड़ेगा कि ये ये इन दोनों पार्टियों की उम्मीद है या अनुमान है। जैसा देवेंद्र साहब कहा कि अनुमान है बीजेपी का, तो आपसे मैं क्लैरिटी देना चाह रहा हूं विजयलक्ष्मी, ये पार्टी उम्मीद कर रही है कि ऐसा होना, ऐसा हो, या उसको लग रहा है कि ऐसा होना चाहिए अभी तक के हिसाब से जैसा चुनाव गया है?
देखिए, मध्य प्रदेश में तो कांग्रेस के जितने नेता, चाहे आप बहुत छोटे कार्यकर्ता से बात कर लीजिए या फिर उनके टॉप क्लास लीडरशिप से बात कर लीजिए, बहुत कॉन्फिडेंट मुझे कांग्रेस की लीडरशिप की बॉडी लैंग्वेज में नजर आया मध्य प्रदेश में। वहां पर कांग्रेस को पूरी उम्मीद है कि वो स्टेट जो है मध्य प्रदेश में अपनी सरकार बना पाएंगे।
ठीक है।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस, आ, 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 मुझे लगता है कि कांग्रेस उम्मीद कर रही है कि एटलीस्ट मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में वो सरकार आ, बना आ, पाएंगे वापस। राजस्थान एक स्टेट है जहां पर मुझे लगता है कि उनको लगता है कि वो अच्छा करेंगे, लेकिन अभी उतने कॉन्फिडेंट वाली स्टेज में नहीं दिखती है कि जहां पर लगे कि हम क्लियर कट मेजोरिटी के साथ वहां पर सरकार बना लेंगे।
हम्म लेकिन जो आपने बताया राजस्थान में कांग्रेस पार्टी का जो अनुमान 90 के आसपास है तो वो भी काफी क्लोज है। अगर 90 प्लस कांग्रेस पार्टी को लगता आएगा तो वो तो चुनाव फिर काफी क्लोज पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। राहुल जी
देखिए, ये पार्टियों का अनुमान होता है। जैसे अभी जो है एक जगह पे दिवाली मिलन का समारोह था, तो वहाँ पर अमित शाह जी से जो बात हुई उसमें भी अमित शाह जी ने ये कहा कि आपको ये सरप्राइज़ होगा या आपको ये अचंभा होगा कि जो छत्तीसगढ़ में परिणाम आएंगे वो बीजेपी के फेवर में आएंगे।
हाँ बिल्कुल।
तो पार्टियों का अपना अपना अनुमान होता है। मैं ये भी बता दूं कि पार्टियां तरह तरह से अनुमान लगाती हैं। जब चुनावों से पहले जो होता है तो वो बाकायदा सर्वे करवाए जाते हैं। सर्वों सर्वे करवा के वो ग्राउंड असेसमेंट करती हैं कि उनका क्या फ़ायदा होगा, कहाँ पे फ़ायदा हो रहा है, कहाँ पे उनको ज़्यादा जोर लगाने की ज़रूरत है। जब चुनाव, जब मतदान हो रहा होता है तब आपने देखा होगा मतदान बूथों के बाहर जो है पार्टी के कार्यकर्ता अपना एक स्टेज लगा के एक बैठे हुए होते हैं, जिसमें जो है वोटर लिस्ट उनके पास होती है। वो ये बताते हैं वोटरों को कि आपको किस किस बूथ में, अगर बूथ बड़ा है तो किस बूथ में या किस कमरे में जाके आपको अपना वोट देना है। तो उसमें भी इनका असेसमेंट होता है कि कितने लोग उनके पास आए ये पूछने। उस मतलब अगर कांग्रेस का कोई एक बेंच लगा हुआ है या बीजेपी का बेंच लगा हुआ है तो वो असेस करते हैं कि बीजेपी के पास कितने आए, कांग्रेस के कितने पास आए, ताकि ये असेसमेंट हो कौन कहाँ वोट कर रहा है। तो इस तरह से अलग अलग तरह से पार्टी अनुमान लगाती है। और उसके
चुनाव के जब चुनाव जैसा आपने बताया चल रहा होता है या चुनाव के बाद तो एक क्लियर पिक्चर आती होगी पार्टी के पास।
पार्टी के पास बहुत क्लियर पिक्चर होती है कि वो जो है वो चुनाव जीत रहे हैं या वो हार रहे हैं, क्योंकि वो पार्टी जो है हर बूथ पर अपने कार्यकर्ता को रखती है और बूथ से उनको बाकायदा ये जो है फीडबैक आता है कि आखिर कितने लोगों ने असेस, वो असेसमेंट करते हैं कितने लोगों ने हमारे फेवर में वोट किया। वो ये भी असेसमेंट होता है हमारा कार्डर कितना बाहर आया, उसने कितने जो है वोट दिए। तो ये सब असेसमेंट वो करके रखते हैं।
सौरभ, इसमें एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात होती है, जैसे जब चुनाव चल रहा है, जैसे अभी चुनाव चल रहा है, मान लीजिए मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में तो खत्म हो गया, लेकिन जो चीज़ें ऑफ द रिकॉर्ड भी बाहर कही जाती हैं, कई बार ऐसा होता है कि नेता जानबूझकर वो चीज़ आपको प्लांट कर रहे
मैसेजिंग के लिए ही कही जाती है।
मैं वही पूछने वाला था कि इसमें कितना आपको सही बता रहा है वो व्यक्ति,
होते हैं ताकि आप बिल्कुल कि इस नैरेटिव को आप आगे बढ़ाएं। तो सबसे ज़्यादा एक्यूरेट वो इन्फॉर्मेशन होती है मेरे अपने अनुभव के हिसाब से, जब नेता किसी दूसरे नेता से, बेहद भरोसेमंद नेता से उस बात को शेयर करता है और उसके मार्फत अगर आपको जानकारी मिल गई तो वो एकदम से एक्यूरेट होती है कि नेता सोच क्या रहा है। अन्यथा जानबूझ के आप इस बात को कहेंगे कि ऐसा हो रहा है, सरप्राइजिंग एलिमेंट सामने आएगा, ताकि आगे जहां चुनाव होना है, जैसे राजस्थान में चुनाव होना है, तो वहां पे उस बात का फर्क पड़े, उस नैरेटिव का फर्क पड़े।
इसका फायदा मिल जाए।
कांग्रेस के पास इतना शानदार सिस्टम है नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं, मध्य प्रदेश में तो नहीं है, और उनको ज़्यादा परसेप्शन से फर्क पड़ रहा है कि यहाँ आमतौर पे मीडिया भी सारी ये बात कह रही है, सर्वे भी सारे इस बात को कह रहे हैं कि यहाँ का shivraj singh chauhan से लोग नाराज़ हो गए हैं। अन्यथा कांग्रेस पार्टी के पास अगर इतना मजबूत संगठन मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ रहा होता तो फिर स्थिति कुछ और ही होती।
हम्म
वहाँ पर तो स्थिति दिखेगी कि या तो बीजेपी लड़ रही है या बीजेपी नहीं लड़ रही, मतलब बीजेपी का चेहरा थका हुआ है या बीजेपी का चेहरा जीतना चाहिए। कांग्रेस पार्टी को बाय डिफॉल्ट फायदा हो रहा है वहां पे। shivraj singh chauhan की तुलना कर लें आप, माफ कीजिएगा, दिग्विजय सिंह की। पिछले चुनाव में जिस प्रकार से उन्होंने मेहनत की थी, इस बार कहाँ थे वो? पिछले चुनाव में उनके पास सिंधिया भी थे, इस बार तो थे ही नहीं उस
बिल्कुल
नहीं है।
साइड में। kamalnath भी पिछले चुनाव में जिस प्रकार से ताकत लगाते दिखे थे, इस बार भी नहीं। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट उनको फायदा हो रहा है कि फटीग है shivraj singh chauhan के चेहरों को लेके, वो हमारे हिस्से में आ जाएगा। और परसेप्शन भी है, इसमें कोई दो राय नहीं कि वोकली जो लोग वोकल हैं मध्य प्रदेश में, उनसे आप बात कीजिएगा तो आपको ये समझ में आएगा कि कांग्रेस पार्टी जीत रही है।
नहीं, और अगर अगर सही में नेता लोग ईमानदारी से पार्टी के का अनुमान बताएं तो फिर तो दोनों का समान होना चाहिए ना, लगभग आसपास तो होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, लेकिन
ऐसा तो नहीं हो सकता कि बिल्कुल ही
इसमें मैं जोड़ देता हूं सौरभ जी,
एक्चुअली वो बता वो बताते नहीं है ना।
डिफरेंट मैकेनिज्म काम कर रहा है।
और जो इन्होंने देवेंद्र ने कहा सच वही है कि नेता नेता होता है, वो ऑन कैम ऑफ कैम नहीं होता है।
हाँ।
उसका एकमात्र लक्ष्य होता है कि जो वो चाहता है वो प्रोपगेट हो जाए, वो आगे चला जाए। लेकिन एक जो महत्वपूर्ण बात है, जिन आंकड़ों की चर्चा बहुत कम हुई है, मध्य प्रदेश में 2018 में shivraj singh chauhan के खिलाफ बहुत गुस्सा था।
हम्म।
और मैं बार बार दो बताता हूं, जातिवादी जो उभार था, सवर्णों का जो सरकारी कर्मचारियों का संगठन था सपाक्स, और मंदसौर में जो गोली चली, इसका परिणाम क्या था? जैसे 10 सीटें हैं जहां बहुत कम अंतर से जो जीती हैं वो कांग्रेस ले गई। उससे भी बड़ी एक खबर है, करीब साढ़े पांच लाख मतदाताओं ने नोटा का बटन दबाया था।
हम्म हम्म
मुझे पूरा अनुमान है, और ये भारतीय जनता पार्टी भी मानती है कि इस बार नोटा वाले जो हैं वो हमारे पक्ष में जाएंगे, यानी भाजपा के पक्ष में जाएंगे। और अगर ये हुआ तो जो नजदीकी मुकाबले वाली सीटें हैं वो आप सीधे सीधे 10 से 15 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पाले में आप जोड़ सकते हैं। और अगर वो जुड़ जाएंगी तो आपको चुनाव सीधे सीधे, जिसको अभी कह रहे हैं ना कि संतुलन बनाना, बनाना पड़ रहा है, अभी जो बटकरा रखना पड़ रहा है वो सीधे अचानक पड़ रहा है, एक तरफ झुक जाएगा। 3 दिसंबर को वो होता हुआ दिखेगा।
सौरभ, इसमें एक और बात मैं जोड़ूंगा कि देखिए मध्य प्रदेश का चुनाव इस सब पे भी डिपेंड करेगा।
इसी में एक
देखिए विंध्य की जो सीटें हैं उसमें पिछली बार बीजेपी ने बहुत ज्यादा, मतलब आप खुद सोचिए चौबीस, तीस में से 24 सीटें ली थी। कांग्रेस का ये वहां पर ध्यान मतलब रख रहे होंगे कि कांग्रेस इस बार कैसा परफॉर्म कर रही है, क्योंकि विंध्य में जो चुनाव होगा, जो हुआ है उसमें कांग्रेस को कितनी सीटें मिलती हैं, इससे कांग्रेस की ओवरऑल टैली जो है वो करेगी।
मैं हर्षवर्धन जी की बात को आगे बढ़ा देता हूं।
भूपेन्द्र यादव ने जब पहली बैठक ली थी भोपाल के अंदर, तो उन्होंने बहुत स्पष्ट कार्यकर्ताओं से कहा था कि नोटा का जो वोटिंग पड़ा है 2018 का, उसको विशेष ध्यान रखना है। और साथ में ये बात भी कही थी कि पिछले 2018 के चुनाव में सैंतालीस हजार वोट ज्यादा मिले थे, लेकिन सीटें बीजेपी की कम हो गई थी। तो पांच सीटों का जो डिफरेंस था भाजपा, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में, तो ये बहुत स्पष्ट संदेश दे दिया गया था कि इस बार ऐसी स्थिति में नहीं आना है कि हमें पांच या सात सीटें कम मिलेगी, हमें कम से कम पच्चीस सीटों का मार्जिन लेकर चलना है, क्योंकि ये संदेश दे दिया गया था कि इस बार कोई दूसरा ज्योतिरादित्य सिंधिया नहीं है जो हमें सरकार बना पाएगा, तो हमें हाँ जो मदद करेंगे, तो हमें सीधे पच्चीस
ठीक है, दोबारा मदद करेगा।
नहीं, फिर कोई नया नाम आ जाएगा उसमें।
सीटों का मार्जिन लेके चलना है और इस स्थिति में नहीं जाना है कि फिर पांच सात सीटों का अंतर पड़े और हम सरकार गंवा सके।
देखिए ये तो ये,
और मैं एक वोटिंग को लेके एक बात और जोड़ना चाहता हूं कि जब वोटिंग के दिन राष्ट्रीय सेवक संघ के जो स्वयंसेवक है, उन लोगों ने छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के अंदर बूथ मैनेजमेंट में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है।
जी
वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने के लिए संघ के स्वयंसेवकों ने बहुत ऑर्गेनाइज वे से वोटर्स को बाहर निकाला है और भारतीय जनता पक्ष में, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोटिंग कराने में संघ की बड़ी भूमिका रही है।
चले,
तो मुझे इस बार लग रहा है कि भारतीय जनता संघ की जो स्वयंसेवकों ने जमीन स्तर पर काम किया है, उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को इस बार चुनाव में मिलने वाला है।
अच्छा ठीक जी, पार्टियों का अनुमान जो पार्टी बताती है वो हमने आपको बताया। बीजेपी को लगता है कि एमपी और राजस्थान वो जीतेगी, छत्तीसगढ़ में बीजेपी को भी नहीं लग रहा, परिस्थिति सुधरेगी उसकी, लेकिन चुनाव जीतेगी ऐसा नहीं लगता। कांग्रेस को लड़ता लगता है कि वो चारों राज्यों में, तेलंगाना समेत और ये उत्तर ये हिंदी बेल्ट के राज्य, ये चारों जीतेगी। एक मैं जरूर असेसमेंट लेना चाहता हूं, अशोक गहलोत का, उनकी टीम का क्या मानना है, ये हम मनीष से पूछ लेते हैं, क्योंकि राजस्थान में कांग्रेस पार्टी चल रही है तो सही है, लेकिन अशोक गहलोत का अपना एक बड़ा तंत्र जो है वो भी काम कर रहा है। और आपने उनकी भाषणों में सुना होगा, वो बार बार कहते हैं रिवाज बदलेगा, बार बार कहते हैं कि इस बार सरकार रिपीट होने वाली है, कांग्रेस बीजेपी कहती है कि डिलीट होने वाली है, अशोक गहलोत कहते हैं रिपीट होने वाली है। अशोक गहलोत की टीम ईमानदारी से क्या बता रही है मनीष?
देखिए, बहुत कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं अशोक गहलोत और उनकी टीम। उन्हें लगता है कि उनकी जो योजनाएं हैं, स्पेशली जो सात गारंटी है, वो कहीं ना कहीं सब पर भारी पड़ेगी। और यही वजह है कि आप देखिए हर जगह वो अपनी गारंटियों के बारे में बात करते हैं। कल उन्होंने भावुक अपील भी की थी कि मेरे काम को देखो, उसी से असेसमेंट करो, सरकार वापस लानी है, इस तरीके की बातें उन्होंने की थी। खास बात यह है कि उन्होंने जिस तरीके से अपने को पोर्ट्रे किया है राजस्थान में, जो तमाम नेता जो इंटरनली ये बात कर रहे हैं कि ये चुनाव कांग्रेस कम अशोक गहलोत ज्यादा लड़ रहे हैं। उन्होंने अपनी जो पर्सनालिटी के विपरीत अपने आप को इस बार दिखाया है। जिस तरीके से प्राइवेट एजेंसी हायर की और उसके बाद पूरी तरीके से धुआंधार प्रचार किया, पोस्टरों से सारे नेता गायब हो गए, सिर्फ अशोक गहलोत का कद बड़ा हुआ दिखाई देने लगा, अशोक गहलोत के कामकाज को दिखाई देने लगा। तो ये माना जा रहा है कि अशोक गहलोत का ये चुनाव है और अशोक गहलोत ने अपनी बिसात पूरी तरीके से बिछाई और वो बिसात ये सात गारंटियों की है और इसी सात गारंटियों के आधार पर वो सरकार लाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। पूरा इमेज उन्होंने यही दिखाने की कोशिश की है कि मैंने एक साल में, भले ही मेरे को एक साल मिला हो, चार साल इस तरीके से अपनी कुर्सी बचाने के लिए लगे हो, लेकिन एक साल में मैंने जम के जनता को दिया है और इसी के बल पर मेरी सरकार आनी चाहिए।
जी
और यही बात वो घूम घूम के सब पे प्रचार कर रहे हैं। दो दिन पहले मैं किसी एक व्यक्ति से बात कर रहा था, बुजुर्ग, तो उन्होंने बड़ी एक अच्छी बात कही कि जब मैंने उनसे पूछा कि आप अशोक गहलोत को देख रहे हैं, लग रहा है जीतेंगे वो, तो उन्होंने कहा कि इतने दिनों से मैं अशोक गहलोत जी को देख रहा हूं, जब उनके बारे में बात होती है तो उनका एक इमेज मेरे आंखों के सामने पोर्ट्रे होता है कि एक सूत की माला आमूमन किसी बुजुर्ग को वो पहना रहे हो, लेकिन अब उनका जो पर्सनालिटी वो एकदम अलग है कि हाइड्रोलिक कार में खड़े होकर हाथ हिलाते हुए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं, तो उन्होंने अपनी पर्सनालिटी चेंज कर ली है।
ठीक है,
कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने अपने आप को जिस तरीके से दिखाने की कोशिश है, तो ये एक कॉन्फिडेंस उनकी तरफ से नजर आ रहा है, उनके लोगों के बीच में नजर आ रहा है, और जो इमेज ब्रांडिंग है वो बहुत बड़े लेवल पर राजस्थान पे की गई है अशोक गहलोत की।
सौरभ, लेकिन देखें कल का जो स्टेटमेंट था उसमें कॉन्फिडेंस कम, लाचारगी ज़्यादा नजर आ रही थी।
जो अपील उन्होंने की वोट की,
बिल्कुल उस अपील में आपको कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रहा था। बाकी चुनाव से पहले, वोटिंग से पहले आप तो ये कहेंगे कि जीत रहे हैं, लेकिन कल बिल्कुल और एकदम था कि यार बचा लो, किसी तरह से कुछ कर दो मेरे लिए, और वो शायद सचिन पायलट के समर्थकों को ज़्यादा कह रहे थे।
विदाई गीत जैसा था।
विजिबिलिटी बहुत है अशोक गहलोत की इस चुनाव में, इतना तो है। अब वो विजिबिलिटी कितना वोट में बदलेगी ये तो अब राजस्थान का चुनाव ही तय करेगा।
जी।
बहुत शुक्रिया मनीष और विजय लक्ष्मी आपका। और।